जहां एक तरफ कट्वा केस में आरोपियों के वकील क्राइम ब्रांच पर बड़े बड़े आरोप लगा रहे हैं तो वही अब क्राइम ब्रांच ने डिफेंस लॉयर के खिलाफ कोट में जाने का फैसला लिया है जिहां क्राइम ब्रांच ने ये फैसला लिया है कि वो डिफेंस लॉयर के खिलाफ कोट में जाएंगे Crime branch का कहना है कि Defense lawyer जान बूच कर जूटी अफ़वाहें फैला रहे हैं और ये कह रहे हैं कि Crime branch गवाहों को जबरदस्ती गवाही देने के लिए उकसा रही है Crime branch का कहना है कि इससे लोगों के बीच सरकार के प्रती असंतोश फैलेगा और क्राइम ब्रांच के लिए भी गलत भावना पैदा होगी इसी के चलते क्राइम ब्रांच ने डिफेंस लॉयर के खिलाफ कोट में जाने का फैसला लिया है फाइनल काट न्यूस टेस्क